एक यह एक पाली है तो आज मैं आया हूं सड़जू नदी शुबहें के च्छ चुके तो देख सकते हूं पेक साड़ का पर यह तो अपको पता है कहां पर है आयोध्या केंट तो आज मैं मेरे फूफवा जी बुबा जी और राहूल बाई मेरे साथ में उनके साहँ में अवध यहां का जो जो मंदीर है सब सम इट्टु जड़ आयुद्धा का में बताने लोग आप सब कैसे आना है आयुद्धा उस सब आपको सब टोटल डिक्टों में बताऊंगा व्लोग में एंट तक बनी नहीं है और फूल मजे के साथ देखते रहे हैं जो महारड मस्त मस्त मंदीर यहां सेच्छो जो मिलते आया की तो मेरे साथ में मेरी वां मेरे बुआ रहल भाए आपपाजी अब पुल में दूपका दूपके मार रहें बाइगा वे उनको बोला सफोटों निकालों जाके लिए दूपके मार रहे हं चलो अभी नाथे भी निजाए कर तो फिर जाएंग एपको जाए फिज्टीन खोल लिये और फेर तके पानी आप ज़िए इसंगे ज्याँ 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 मेरा दोटीन जाओं पुपाज आगे मज़ाओ इस चलिपगी इस अभा जो आराम से अभे एफ शेरी एचेंज आड़ और रहे तो तंडे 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 तो मेरा और मेरे फुफवाजी सबका हो गया दर्शन सर्जुन अदी में नावी के सब दर्शन हो चुका है तो हम लोग अभी निकल रहे हैं राम जनम भूमे में वहां का भी दर्शन करना क्योंकि अभी साथ बच्चों का था साथ 11 बजे मंदिर बंद सब्सक्राइब निकलते हम लोग भी तो वहां पर अभी दर्शन लेते मोगल वहल सब आलाउट रहेगा तो आपको आप सब वीडियो दिखाऊंगा बगवान का मोगल आलाउट में रहेगा तो भाई बैड लग रहेगा मेरे लेकर दर्शन करके आँगा बहार से जो नॉर् झालाउब